आई ये अन्बोक्सिंग देख लेते हैं एराउंस कंपनी के SK-15 पोर्ट BT Bluetooth स्पिकर का ये एक 15 इंच का स्पिकर है जिसके हमार पे कुछ 20,000 ट्विस दी गई है थोड़े बहुत डिसकाउंट के साथ आपको मिल जाएगा फिर भी पहले साथ थोड़ी प्राइस कम होई है इसको कौल के दिखा देता हूं आपको पहले साथ 22,000 प्राइस चीज़ की वाटाक से खुल देता हूं बहुत यच्छा ब्रांड है ये भी साथ में दो कॉडलेस माइक बिलते हैं जो अपर थर्मकल में चिपके हैं बैटरी और रिमोट भी है साथ में ही कुछ माइक ऐसा दिखता है ये रिमोट है साथ में और दूसरा माइक भी है साथ में और साथ में मिलता है ये बॉक्स जो कि 15 इंच का स्टीकर लगा हूँ इसमें और एक ट्विटर है बहुत ये बढ़ी है अंदर बैटरी भी लगई है चार्जेबल ब्लुटूथ, FM रिकॉर्डिंग, सब कुछ है वाइस ओवर, टॉक ओवर भी है बहुत बढ़ी है फीचर है मैं आपको इसके सारे फीचर इस वीडियो में चला के दिखाऊंगा और इसमें नीचे थर्मा कॉल में आपको इसका पावर केबल जिसे चार्जिंग होगी वो यहां इसके नीचे रहती है यहां मिलेगी आपको थोड़ी बड़ी वाली है सो लैंपेर वाली कुछ ऐसी दिखती है पावर के बड़ी है अब यह बॉक्स का बैक पॉर्चन है यहां अन आफ का बटन दिया गया है थोड़ा जूम कर लेता हूँ यह ओन हो गया और यह ऊपर माइक जो कॉड़लिस माइक दो है उनका आन आफ बटन और वॉल्यूम बटन दिया गया है इधर ऊपर ब्लुटूत में स्विच रसकते हैं लाइन में स्विच कर सकते हैं और पेंटेव लगेंगे तो डाय्राइक वो पेंटेव चलना शूरू फिर वो पेर हो जाएगा फिर हमको यूटुब में यह जहां भी गाना है वहां जाना है मैंसिस का गाना जो मैं नॉर्मली प्ले करता हूं मैंसी को प्ले करने वाला हूं फिर फटाक से उसको में चला दूँगा जो मैटो के एड़ आगे तो चली शुरू करते हैं स्टार्ट तर्फ मर्ड्स it's murder मैं अब समय हथा क्या है इसमें आप दो माइक और लगा सकते हैं, लाइन लगा सकते हैं, मिक्स आउट कर सकते हैं, या आपके पास 12 वोल्ड का चारजर, उससे चार्ज कर सकते हैं, दर वॉल्यूम दी गया है, इको, बेस, ट्रेवल, सब दिया गया है, टॉक आवर फीचर भी दिया है, जिसमें हम गा बंद हो जागा या दोनों एक साथ चलेगा, यह सब फीचर में आपको आगे चला के दिखा दूँगा, यह एंटीना भी दिया गया है, माइक का रेंज बढ़ाने के लिए, कॉडलेस माइक जो है दोटो, उसके लिए, और यह कॉडलेस माइक है इसका, अच्छा हेवी है, और रेंज भी बहुत अच्छा है इसका, इसमें वो घड़ी वाली पेंसिल से लगती है, ऐसी, दोटो लगेंगी, बहुत बढ़ी आई है, यह सेल आपको हर जग अवेलेबल भी हो जाता है, इसे ग्रीन कलर कलाइड चल जाएगा, दो लगता है बैटरी, और हम इसको टेस् कर लेंगे, चालो करके, जैसे अन आफ होगी, और हमारे बॉक्स में, यहां पर इसका अन आफ बटन दिया गया है, मैं फिर से बता रहा हूँ, अन आफ बटन ये दिया है, इसको जैसे अन करूंगा, पता चल जाएगा कौन सा वॉल्म किसका है, पहला येलो जला तो वो वो हलो, हम लोग अभी टेस्ट कर रहे है, एरोंस, SK-15, यूटुथ वाला, वो टेबल स्पिकर, बहुत अच्छा है हूँ, और लेस माइक भी अच्छा है, रेंग भी बहुत अच्छा है, मगर अभी मेरे पास कोई बंदा नहीं, तो इसके रेंग को चेक कर है, फिर भी आप 50- से स्वामेटर के भी जिसका रेंग बान सकते हैं, ठीक है, माइक टेस्टिंग, बाइ, हलो, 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 हम इको टेस्ट कर रहे हैं, हलो, है रोंस, SK-15 का, हलो, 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 मैं आपको भी रिकॉर्डिंग फीचर दिखा रहा हूँ, इसमें पैंट्रेव बस डालना है, और बाड़ ब charter सुरू हो जाएगा, हलो, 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 अब जो मैंने रिकॉर्ड किया है, मैं उसको stop कर रहा हूँ, अब इस जैसे में स्टॉप करूँगा वो प्ले होना शुरू हो जाएगा तो उसको भी सुन लेते हैं अब इसकी आडियो भी मैं आगे डालूँगा अब हम इस माइक का रेंड चेक कर ले रहे हैं मेरे पास बंदा आगया अब मेरा भाई है शुरू करते हैं जा पीछे और जा अलो मैं अब आप इसमें यूएसबी भी प्ले करके दिखाते हूं बस पें ड्राइव डालना है और यह जो भी कनेक्शन होगा हटा के सीधा यूएसबी को प्ले कर देगा सबसे पहला प्रेफरेंस से यूएसबी कर लेगा चली शुरू करते हैं तरह से शुरू करते हैं मैं उसके बारें बताने वाला हूँ इसमें होता ही है कि अगर आप इसको चालू कर देंगे जैसे आप बोलना चाहेंगे MP3 बंद हो जाएगा और जैसे ही आप चुप होंगे MP3 चालू हो जाएगा MP3 चालू हो जाएगा MP3 चालू हो जाएगा